तो welcome back to my YouTube channel and आज की वीडियो भी इंटरेस्टिंग रहने वाली है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। एंड मैं आप लोगों को बता दूं यार, सिर्फ चार दिन बचे हैं एंड हमारे फाइव के सब्सक्राइबर्स बचे हैं, तो अगर जितने भी लोग वीडियो को देखते हो सबके सब सब्सक्राइब कर दोगे तो बहुत ही ईजी गोल पूरा हो जाएगा। नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है एट बिट क्रिएटिव्स को लेके। तो आप लोगों ने भी देखा होगा कुछ दिन पहले हमारे को साहिल राणा जो है उनका एक पोस्ट देखने को मिला था एट बिट क्रिएटिव्स में, एंड अब हमने चेक किया था तो वहाँ पे हमारे को वो पोस्ट देखने को नहीं मिला था। एंड जो साहिल राणा है उन्होंने भी अनफॉलो कर दिया था एट बिट क्रिएटिव्स को, वो आप लोगों को स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। एंड इसके बाद जो क्रेटोस है उन्होंने अपडेट दी थी टीम आईएनडी के बारे में, तो उन्होंने उस पर क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
What is the plan of IND of Krish भाई? भाई क्रिश भाई कंटिन्यू करेंगे ऑफ कोर्स, थोड़ा अभी उनका एक दो मंथ का होल्ड है, बाकी सारे कंटिन्यू करेंगे वो। आईएनडी नया रोस्टर लेगा, सब चीज़ होगा, वो अब क्रिश भाई बताएंगे टाइम के साथ, अनाउंसमेंट आएगी। आईएनडी बंद नहीं किया है, बस हम निकले हैं।
एंड इसके बाद जो क्रेटोस है उनसे पूछा गया था कि अगर वो soul को ज्वाइन करने का ऑफर उन्हें मिलेगा तो वो ज्वाइन करेंगे या नहीं। एंड उन्होंने बात करी थी वीएलटी के सेकंड ड्रॉप पे, तो उन्होंने इस पर क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
और किसमें? <laughs> मेरा हमारा सेकंड ड्रॉप नहीं यार, अभी तो नहीं सोचा था, बट अगर हमारा वीजे सेमीज निकलता है तो फाइनल्स के लिए हम लोग ऑफ कोर्स बहुत कुछ चेंजेस लाने वाले हैं, इनफैक्ट ड्रॉप्स में भी मे बी। तो let's see. Any two drops in any map? नहीं भाई, एक ही ड्रॉप में अभी कैपिटलाइज करो, जितना कर सकते हो अच्छे से उतना करो, और क्या। ब्रो अगर आपको soul का ऑफर आया तो आप soul में जाओगे? आ, देखो भाई मैं तो यूजुअली टीम के साथ स्टिक करता हूँ शुरू से लेके आखिरी तक, कभी भी देख लो, कोई भी आए जाए, मैं हमेशा जहाँ टीम प्रीफर करती है मैं वहीं जाता हूँ। तो टीम के ऊपर है, मैं कभी ये कॉल नहीं देता कि मेरे को यहाँ जाना है, कि मेरे को इतना सैलरी चाहिए, मेरे को ये ऑफ़र चाहिए। मैं पैसे के लिए तो मैं कॉल्स लेता ही नहीं, और दूसरी बात टीम का हर चीज़ है, मैं जहाँ टीम है वहाँ मैं रहूँगा ही रहूँगा, बाकी तो टीम डिसाइड करेगी किसको कहाँ जाना है। और अभी तो I don't think so कि वीएलटी के बाद कोई कहीं भी जाना चाहेगा, क्योंकि ऑफ कोर्स यहाँ तो एवरीथिंग is great.
And इसके बाद जो अमन है उन्होंने कंफर्म किया था जो रॉक्स हैं वो बूट कैंप पे आ रहे हैं। एंड उन्होंने साथ में ये भी बताया था कि जो वाइपर है वो क्यों बेंच है, तो उन्होंने इसका रिप्लाई क्या किया वो आप लोग देख सकते हैं।
रॉक्स थोड़ा बीमार है गाइज, उसको वॉमिट हुई है अभी जस्ट, बट वो निकल गया है, वो यहाँ पे आ रहा है क्योंकि लॉकडाउन भी होने वाला है तो फिर बाद में आ नहीं सकेगा वो, इसलिए वो अभी निकला है वहाँ से घर से। And why Viper is bench? Viper bench नहीं है, युवा वाइपर है हमारे साथ ही, बट the thing is जो परफॉर्मेंस uh, हमको उसमें चाहिएगा ना, लाइक जो गन पावर वाला परफॉर्मेंस है वो आज हम लोगों ने ये सोचा था कि like death note, death note का कोई सीन नहीं, डेथ नोट अभी ऐसे ही खेल रहा है, जस्ट ही is just playing, क्योंकि हमको इसका भी साथ में देखना है बस, ऐसे ही समझ रहे हो, क्योंकि वाइपर तो वैसे रजिस्टर है बट uh, देखना था हमको लाइक डेथ नोट क्योंकि चार one v four one v three बहुत ज़्यादा ही कर रहा था। सो, हम लोगों को ये चीज़ देखनी थी कि क्या टीम के साथ इसका अच्छा जम रहा है। सो, अभी ओपिनियन लेना बाकी बाकी प्लेयर से। तो आज ओपिनियन लेंगे हम लोग। अभी नीचे जाके लूँगा कि आज का परफॉर्मेंस तुमको लोगों को कैसा लगा क्या डिफरेंस था वाइपर और डेथ नोट जो भी जहाँ हुए थे उसमें।
एंड इसके बाद जो अमन है उन्होंने बताया था कि जो viru है वो soul को लीव नहीं कर रही हैं। एंड इसके बाद वो बहुत सारे चेंजेस जो हैं वो टीम में करने वाले हैं क्योंकि वो हर पॉसिबिलिटी ट्राई करने वाले हैं। तो अमन ने इस पर क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
viru इधर ही है गाइस कहीं नहीं जा रहा। ये जो मैं जो बोला था इस ऐसा कुछ नहीं कि कोई भी प्लेयर लाइक इधर उधर जा रहा है। मैं बस ये बोल रहा हूँ कि उसके बाद कुछ भी हो सकता है like after B G I S के बाद तो कोई भी एक्सपेक्ट मत करना आप कि कुछ भी चीज़ का कि कोई भी प्लेयर नहीं भी जा सकता है या जा भी सकता है। Because हम लोग सब तरीके का पॉसिबिलिटी ट्राई करेंगे और इफ़ बाद में इतना सारा करने के बाद अगर वर्कआउट नहीं करता तो of course you have to change player तो वो सब कुछ ट्राई करके फिर करेंगे और उसमें बहुत टाइम है। बस एक बार bgis तक मेरे को ये सब चीज़ों पे मत सोचने दो।
एंड इसके बाद जो अमन है उन्होंने एक बहुत ही बड़ी चीज़ रिवील करी थी। उन्होंने बताया था कि अभी से काफ़ी टाइम पहले जो गॉड लाइक है उसमें एक आईजीएल के TRYOUTs चल रहे थे। एंड उन्होंने बताया था मे बी फ्यूचर में भी हमारे को उनमें कोई आईजीएल जो है वो न्यू देखने को मिल सकता है। तो इस पर उन्होंने क्या ओपिनियन दिया अपना वो आप लोग देख सकते हैं।
अगर गॉडल पीएमजीसी नहीं गई तो दूसरी टीम्स जॉनथन को लोन में ले के आती है क्या? लोन में ले सक लोन में ले सकती है क्या? देखो अगर गॉडल पीएमजीसी देखो भाई मैं मैं एक चीज़ बोलता हूँ ये बहुत टफ है पीएमजीसी का स्लॉट because सबसे हार्ड चीज़ पता है क्या है? हर टीम के लिए ये जो टॉप चार मैचेस में जो सॉरी तीन मैचेस में जो टॉप फोर आना है ना वो सबसे हार्ड है। बहुत हार्ड है भाई। तीन मैचेस है आपके पास उसमें से आपको टॉप फोर आना है कोई मजाक थोड़ी नहीं। वहाँ बस वो एक पड़ाव है जो पार करना है सारी टीम्स को। एंड उसके बाद जो टॉप जब मेरे को लगता है गॉडल सारी टीम्स में पोटेंशियल है जाने का लेकिन गॉडल पीएमजीसी नहीं भी गई ना so they are gonna stick with this lineup only they will not change player they will hire one more player क्योंकि पीएमजीसी लाइनअप सिक्स होगा एंड गॉडल के पास बहुत ही पैसा है। तो और मेरे हिसाब से छः प्लेयर लेंगे मे बी एक ऐसा प्लेयर लेंगे एंड वो player hundred and one percent I G L होगा, ऐसा मेरे को लगता है। हंड्रेड एंड वन परसेंट कि गॉडल अगर नेक्स्ट प्लेयर लेगी ना, वो असॉल्टर नहीं देखेगी, वो फ़िल्टर फ़िल्टर विल्टर कुछ भी फ्री मैन कुछ भी नहीं देखेगी। गॉडल को एक और आईजीएल चाहिए, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि गॉडल आईजी अगर वो प्लेयर देखेगी भी तो वो आईजीएल देखेगी और वो बेस्ट आईजीएल देखेगी। लाइक जो उनके प्लेयर्स के हिसाब से सूटेबल हो। बीच में बहुत पहले लाइक लॉकडाउन के पहले बॉस, लॉकडाउन के अंदर इवन इवन जब बीजीएमआई लॉन्च होने वाला था ना, उससे पहले भी लाइक मैंने ये चीज़ सुनी थी कि गॉडल में आ, इसके ट्राई आउट्स चल रहे थे आईजीएल के, बहुत सारे आईजीएल के। ये लीक्स कभी बाहर आई नहीं है, लेकिन ये मेरे को पता है, मेरे को इतना अच्छे से पता है कि लाइक गॉडल में ट्राई आउट्स चल रहे थे और बहुत सारे अच्छे अच्छे आईजीएल्स ने ट्राई आउट दिया था। बट द गॉडल का गेम स्टाइल है ना, वो टोटली डिफरेंट है नॉर्मल टीम से, मैं आपको ये बता देता हूँ। बहुत सारे आईजीएल ने ट्रायल दिया था तो, लेकिन जमा नहीं उन आईजीएल के साथ, तो फिर उसके बाद आई थिंक उन्होंने इसी लाइनअप के साथ स्टिक किया और थोड़ा सा मे बी क्लच गॉड को थोड़ा डिफरेंट तरीका सिखाया रहेगा, लेकिन क्लच गॉड अच्छा करता है आईजीएल, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ क्लच गॉड अच्छा नहीं करता, बट थोड़ा सा मेरे को ऐसा लगता है कि आईजीएल देखेगी गॉडल अगर पीएमजीसी में नहीं हुआ तो।
Match found.
लेट्स सी गॉडल के क्या डिसीजन होते हैं, घातक भाई का क्या डिसीजन होता है, मुझे नहीं पता।
एंड इसके बाद आप लोगों को भी पता ही होगा जो BTR है वो PMGC 2021 में क्वालिफाई नहीं हुई थी। तो जो लक्सी है उन्होंने एक स्टोरी लगाई थी जिसमें उन्होंने लिखा था see you next year and जो ryzen है उन्होंने इस चीज़ को क्रॉस कर दिया था। एंड इसके बाद जो लक्सी है उन्होंने इस चीज़ के ऊपर रिप्लाई किया है। तो एक र्यूमर है मेरे को बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रहा था कि जो BTR है वो कॉम्पिटेटिव से ब्रेक लेने वाली है। एंड इसके बाद जो जक्सी हैं जब वो नीमो टीवी पे लाइव स्ट्रीम कर रहे थे तो उन्होंने इस र्यूमर के बारे में बात करी थी। एंड उन्होंने बताया था कि सभी प्लेयर्स जो है वो एक शॉर्ट टर्म का ब्रेक लेने वाले हैं। एंड जो BTR है वो कॉम्पिटेटिव लीव नहीं करने वाली, बाकी सारे प्लेयर्स जो है वो कॉम्पिटेटिव खेलने वाले हैं। एंड उनकी टीम का कोई एक प्लेयर जो है वो हमारे को देखने को मिलेगा लॉन्ग ब्रेक पे। एंड आप लोगों ने जो ryzen है उनकी स्टोरी देखी होगी तो इससे आप लोगों को भी समझ आ गया होगा जो ryzen है वो हमारे को एक ब्रेक पे देखने को मिलने वाले हैं। एंड उनका जो पूरा रिप्लाई था वो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। एंड इसके बाद जो अमन है उन्होंने बात करी थी कॉम्पिटेटिव लीव करने की, तो उन्होंने उस पर क्या बोला वो भी आप लोग देख सकते हैं।
What is your your competitive scene? भाई देखो, मेरा फाइनल डिसीजन था जब भी मैंने बता दिया कि लाइक bgis के बाद I won't be playing any of the scrims tournaments competitive. I will, मैं पूरा का पूरा जो है वो सारा का सारा जो है वो पूरा इस टीम पे ही टाइम दूंगा, क्योंकि मेरे को इस टीम को ऊपर लाना है। अब ये मेरा मेन गोल हो चुका है एक तरह से, समझ रहे हो, टीम soul को ऊपर लाना है पूरा, <clears throat> अपनी फैमिली को ऊपर लाते हैं ना, अब ऐसा सीन है पूरा। तो मेरा 99% यही है कि bgis के बाद आफ्टर that मैं कॉम्पिटिटिव में तो मुश्किल है रहना मेरा, बता दिया मैंने आपको। बट मैं खेलता रहूँगा, ऐसा नहीं, इनकी प्रैक्टिस इनके साथ इनके साथ सब करता रहूँगा बीच बीच में।
तो बस गाइज अभी के लिए मेरे पास इतनी न्यूज़ थी, आगे कोई और अपडेट मिलेगी तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा। तब तक के लिए यार वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड इंस्टाग्राम पे भी जरूर से फॉलो कर लेना।